गुड मारिंग, आज हम इलेट्रिकल सरकीट थोरी में इस्टार डिल्टा ट्रांस्फोर्मेशन को डिस्कस करेंगे। कॉंप्लिकेटर नीटवर्क जिसमें नमबर अप्रांचेज बहुत ज़्यादा हों। उन्हें सोल करने के लिए हम इस मैथड को काम में लेते हैं। इसमें इस्टार कनेक्शन को डिल्टा से या डिल्टा कनेक्शन को इस्टार से रिप्रेश करने पर सरकीट आसान हो जाता है। देखें इस्टार कनेक्शन जिसमें टर्मिनल 1, 2 & 3 के बीच में रेश्टेंस R1, R2, R3 कनेक्टेड हैं। इसका इक्वलेंट डिल्टा कनेक्शन यहां भी टर्मिनल साथ के 1, 2, 3 और इनके बीच में डिल्टा रेश्टेंस R1, 2, R2, 3 R2, 3 & R3, 1. इस थ्री रेश्टेंस R1, R2, R3 are connected in a star and this star connection can be replaced by this delta with three resistances R1, 2, R2, 3 & 3, 1. जैसे कल हमने delta को star में convert किया था उसी तरह से star को delta में convert करेंगे। यहां किनी दो टर्मिल के बीच रेश्टेंस और यहां उनी टर्मिल के बीच में रेश्टेंस इक्वल होना चाहिए। तब भी यह दोनों network equal होंगे, equivalent होंगे। तो देखे, एक और दो के बीच में resistance यहां पर R12, एक branch, दूसरी branch में R23 & R31 यह दोनों series में हैं और फिर आपस में parallel में हैं तो रेश्टेंस हुआ R12 into R23 plus R31 upon R12 plus R23 plus R31 is equal to यह रेश्टेंस एक और दो के बीच में R1 plus R2, equation 1 इसी तरह से, रेश्टेंस between terminals 2 and 3, R23, R31 plus R12 upon R12 plus R23 plus R31 is equal to R2 plus R3, यह रेश्टेंस R2 plus R3, equation 2 इसी तरह से, तीन और एक इवीच में रेश्टेंस, R31, R12 plus R23 upon R12 plus R23 plus R31 is equal to R3 plus R1, equation 3 अब यह तीन एक क्वेश्टेंस console कर लेंगे, R12, R23, R31 के लिए, तो R12 होगा, R1 plus R2 plus R1 into R2 upon R3 R23 होगा, R2 plus R3 plus R2 into R3 upon R1 and R31 is equal to R3 plus R1 plus R3 into R1 upon R2 कैसे remember करें इनको, बहुत आसन है, R12, एक और दो के विचित रेश्टेंस है, वो कितना होगा, एक और दो के विचित, जो इस्टार रेश्टेंस है, R1 and R2 देखे, R1 plus R2 plus इन दोनों का प्रोडेक्ट R1 R2 upon 3rd resistance R3 R1 plus R2 plus R1 R2 upon R3, इसी तरह से R23 दोर तीन की विचित रेश्टेंस है, अपना डेल्टा में, वो कितना होगा, इस्टार में दोर तीन की विचित रेश्टेंस R2 plus R3 plus दोनों का प्रोडेक्ट R2 R3 upon R1, और R31 इसी तरह से, इसकी वैलियो होगी, R3 plus R1 plus R3 R1 upon R2, Thank you.